Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, RMPSU ने अपने काफ़ी रनिंग कोर्सेज़ की सेंटर लिस्ट को जारी कर दिया है। तो जिसमें आपके डिप्लोमा कोर्सेज़ हैं, NON-NEP courses हैं और आपके ईयरली वाइज जो RMPSU से अभी रनिंग में चल रहे हैं कोर्सेज, उन सब की पीडीएफ को मतलब सेंटर लिस्ट पीडीएफ को जारी कर दिया है। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं आप लोगों के सेंटर कहाँ गए हैं, कौन कौन से पीडीएफ हैं। बेसिकली तीन पीडीएफ रिलीज़ करी है यूनिवर्सिटी ने अभी अभी अपनी साइट पर। तो आपको एक एक करके पीडीएफ दिखाने वाला हूँ, आप लोग अच्छे से देख लेना, समझ लेना, ठीक है। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, फर्स्ट पीडीएफ है ये, ये है बैक और इम्प्रूवमेंट वाले स्टूडेंट्स जिन्होंने भी अपना बैक और इम्प्रूवमेंट का फॉर्म फिल किया था, बीए एलएलबी और LLB first and second year exam centre list है उनकी ये, ठीक है। जिन भी स्टूडेंट्स ने बैक और इम्प्रूवमेंट का फॉर्म फिल किया था, वो चाहे बीए एलएलबी वाले स्टूडेंट थे, चाहे वो एलएलबी वाले स्टूडेंट्स थे फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वाले, ठीक है, उनकी एग्जाम सेंटर लिस्ट है ये। तो सबसे पहले आप लोगों को अपना डिस्ट्रिक्ट इधर देखना है, then अपना इंस्टीट्यूट कोड चेक करना है, फिर अपने कॉलेज को मैच करना है, फिर आपका ये सेंटर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से अपना सेंटर आपको देख लेना है। ये पीडीएफ है आपके टू पेजेस की, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वरना हमारे Main Telegram से जुड़कर इस पीडीएफ को ईजिली आप डाउनलोड भी कर सकते हो, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो फर्स्ट पीडीएफ थी ये आपकी, मैंने आपको दिखा दी, ठीक है। टू पेजेस की पीडीएफ है, इसको डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम को, जाकर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। सिंपल वही रहना, आपको इधर अपना जिला देखना है, then institute code, then college नाम मैच करना है अपना, और ये आपका सेंटर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पीडीएफ की तरफ और उसको देखते हैं वो किसकी है। तो नेक्स्ट पीडीएफ है आप लोगों की odd semester UG PG non NEP and diploma courses centre list RMPSU Aligarh, ठीक है। तो पहले आपको बता दूं, आपको अपना जिला देखना है, then institute code देखना है, then institute का अपने नाम देखना है, कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट का, then अपना कोर्स देखना है यहाँ पर, और फिर ये आपका एग्जाम सेंटर है, ठीक है। तो इतनी चीज़ क्लियर हो गई। अब यहाँ पर जो आपके odd semester UG PG N Non-NEP और आपके डिप्लोमा कोर्सेज में काफ़ी सारे कोर्सेज हैं, तो इस लाइन में आपको हमने कोर्स देख लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो bachelor of computer application, bachelor of business administration और थर्ड पे आप लोगों का बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन, मतलब बीपीएड वालों का भी सेंटर लिस्ट ये होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर एलएलबी वाले स्टूडेंट्स भी हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ आप लोग याद रखिएगा। फिफ्टीन पेजेस की पीडीएफ है, जो कि आप डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम के लिंक पर जाकर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, देख सकते हो। और यहाँ पर बीकॉम वोकेशनल वाले भी हैं, आप लोग ये भी देख सकते हो अच्छे तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी कोर्सेज़ की पीडीएफ है, आप लोग कोर्सेज चेक कर लीजिएगा अपने, जो भी आपके NON-NEP के अंतर्गत आते हो और आपके डिप्लोमा कोर्सेज हो, तो उनकी सेंटर लिस्ट होने वाली है बेसिकली, ठीक है। तो आप लोग देख लेना, मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ जल्दी जल्दी यहाँ पर ताकि वीडियो बड़ी ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बी ए एल एल बी वाले भी स्टूडेंट्स इसमें शामिल कर दिए गए हैं और यहाँ पर एल एल बी वाले भी हैं, ठीक है। P G D B M वाले भी हैं और बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन वाले भी हैं, ठीक है। तो आप लोग देख लेना, यहाँ पर आपकी एम एड भी आती है, ठीक है। ये सेंटर लिस्ट एम एड और एल एल एम दोनों के लिए होने वाली है, आप लोग देख लेना, काफ़ी कोर्सेज में बताता चल रहा हूँ।
जो भी नए कोर्सेज आ रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये सारे एम एड वाले भी हैं यहाँ पर, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना आप लोग, या फिर टेलीग्राम से जुड़कर इसको डाउनलोड भी कर लेना, अच्छी तरीके से देख लेना। यहाँ पर आपको बीएससी एग्रीकल्चर वालों की भी ये सेंटर लिस्ट होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी सारे एम आपके एमएससी एग्रीकल्चर भी होने वाला है, डिप्लोमा लाइब्रेरी भी होने वाला है, इंफॉर्मेशन साइंस, ठीक है। तो आप लोग देख लेना, ठीक है। तो यही थी आप लोगों की सेकंड जो पीडीएफ थी सेंटर लिस्ट की, मैंने आपको दिखा दी, जिसमें आपके एमएड, एलएलएम और बीएलएलबी, एलएलबी और बीपीएड वगैरह सारे कोर्स इंक्लूड है, मतलब उनकी बेसिकली सेंटर लिस्ट होने वाली है। ये आप लोग देख लेना, इधर अपना डिस्ट्रिक्ट देखना, then institute code, college name match करना, ये आपका सेंटर हो जाएगा। इधर जरूर देख लेना अपने कोर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सेकंड लिस्ट थी, मतलब सेकंड पीडीएफ थी सेंटर लिस्ट की। अब हम देखते हैं थर्ड किसकी है, तो उस पर बढ़ते हैं अगली स्लाइड पर। तो अब हम देखते हैं आप लोगों की थर्ड पीडीएफ सेंटर लिस्ट की, जो कि है स्पेशली बीएड वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो पूरी वीडियो देख लेना, स्किप मत करना, फिर आपके डाउट रह जाते हैं, कमेंट करते हो, परेशान रहते हो, कोई फ़ायदा नहीं उससे, इसलिए वीडियो देख लेना, लास्ट की वीडियो बची है ये, ठीक है। तो स्पेशली बीएड वाले स्टूडेंट्स के लिए, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो पीडीएफ है वो है BEd first and third semester. तो यहाँ पर सेकंड नहीं है, ये थर्ड है, बाय मिस्टेक प्रिंट हो चुका है सेकंड यहाँ पर, ठीक है। तो ये थर्ड का कहलाएगा, ठीक है। इसके आगे BEd first and second year back paper exam. तो यहाँ पर जो सेंटर लिस्ट है, एक तो सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए, सेमेस्टर वाले एग्जाम के लिए जिनकी भी बीएड सेशन बाईस और चौबीस वाली है, ठीक है, सेमेस्टर वाइज, और एक है आप लोगों की पुरानी ईयरली वाली जिनके बैक और आप लोगों के बैक पेपर के एग्जाम होने, तो उनकी भी ये सेंटर लिस्ट होने वाली है, ठीक है। तो पुराने बीएड वाले स्टूडेंट्स और नए सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स होने वाली है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझ में नहीं आई मेरे को कि इन लोगों ने BEd first semester and third semester की लिखा है, या तो इन लोगों ने जो फर्स्ट सेमेस्टर है, मतलब जो नया सत्र है सेशन तेईस और पच्चीस का, जिसकी अभी काउंसलिंग एंड होकर चुकी है, एडमिशन वगैरह चल रहे हैं, वेब रजिस्ट्रेशन होने हैं, काफ़ी प्रोसेस है, तो उनकी सेंटर लिस्ट अभी से रिलीज़ कर दी है या फिर बाद में और आएगी। बट जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फर्स्ट सेमेस्टर मैंशन किया है, तो ये सेशन तेईस और पच्चीस वालों की भी सेंटर लिस्ट होने वाली है, ठीक है। तो जो भी कोई स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट सेमेस्टर वाला, जो कि फरवरी के आसपास आप लोगों के पेपर होंगे, एग्जाम होंगे बीएड सेशन तेईस और पच्चीस फर्स्ट सेमेस्टर के, तो उनकी भी सेंटर लिस्ट शायद यही रहेगी सेम, ठीक है। यहाँ पर जो आपकी बात है वो है थर्ड सेमेस्टर वालों की, जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स हैं थर्ड सेमेस्टर वाले, ठीक है। तो इतनी चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई, BEd first and third semester और BEd first and third year back paper.
तो ईयरली वालों के बैक पेपर की सेंटर लिस्ट हो जाएगी और ये सेमेस्टर वालों की एग्जाम सेंटर लिस्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर जो सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स हैं वो बोलेंगे हमारे बैक के एग्जाम कब होंगे। अब देखो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ये थर्ड के साथ कराए या फिर फरवरी के आसपास जो नए सत्र वालों के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम होंगे उनके साथ कराइए, ठीक है। तो जैसे भी कोई अपडेट आ गई मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा चैनल के माध्यम से, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों की इतनी चीज़ क्लियर हो गई। अब मैं आपको बताने वाला हूँ आप लोगों का सेंटर कहाँ गया है। ऑलमोस्ट तो मेरे ख्याल से सेम ही है, बट एक आध सेंटर ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप लोग देख जरूर लीजिएगा। सिक्सटीन पेजेस की पीडीएफ है जिसको मैंने टेलीग्राम ग्रुप पर ऑलरेडी डाल दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक जाकर आप देख भी सकते हो, यहाँ पर भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को अपना डिस्ट्रिक्ट देखना है, देन अपना सिटी देखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली आप लोगों के इंस्टीट्यूट और कॉलेज कोड को सबसे पहले आप लोगों को विजिट करना है अपने डिस्ट्रिक्ट के बाद। अपना डिस्ट्रिक्ट देख लिया आपका, जैसे अलीगढ़ है, उसके बाद अपना इंस्टीट्यूट है, कॉलेज कोड देखना है, फिर अपने कॉलेज का नाम मैच करना है और सिटी तो आपको पता चली जाएगी। और यहाँ पर जो कोर्स हैं आप देख सकते हो, B Ed first and third, ठीक है, first and third semester and yearly, ठीक है, मतलब जिन भी स्टूडेंट्स की ईयरली वाली में व्यक्ति उनके लिए भी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख लेना, आप लोगों का नोडल एग्जामिनेशन सेंटर है ये, ठीक है। कॉलेज नेम आपका ये हो जाएगा, इंस्टीट्यूट कोड अपना, कॉलेज कोड यहाँ पर देख लेना। सिक्सटीन पेजेस की पीडीएफ है, मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाता रहता हूँ, आप लोग अच्छी तरीके से देख लेना और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैं थोड़ा स्पीड में चलूँगा ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए, ठीक है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसको डाउनलोड करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जाकर इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। और बीएड वालों के लिए तो स्पेशली हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी बना हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन में बीएड टेलीग्राम आरएमपीएसयू का लिंक मिलेगा, जाकर उससे भी जुड़ जाइए अगर आप एक बीएड स्टूडेंट्स हैं, चाहे सेशन बाईस और चौबीस के हों, चाहे आने वाले सत्र मतलब जो न्यू सत्र है सेशन तेईस और पच्चीस आप उसमें हो, ठीक है। ग्रुप एक ही रहेगा बीएड का, तो आप लोग देख लीजिए। ऑलमोस्ट तो सेम ही सेंटर है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, आप लोग देख लीजिएगा अपना सेंटर आपका कहाँ गया है। तो फ्रेंड्स यही थी आप लोगों की सेंटर लिस्ट जो कि मैंने आपको दिखा दी, समझा दी, बता दी। तीन सेंटर लिस्ट थी जो कि मैंने आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दी, बता दी। अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट करना ना भूलना, ठीक है। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट करके भी जा सकते हो, ठीक है। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए टेक केयर, बाय।